दिली शराब नीती मामले में गिरफतार हुए मुख्यमंत्री अर्विंद के जिवाल इंदनों तेहार जेल में बंध है उन्हें परवरतन दरदेशाला ने मनी लॉंडरिंग के मामले में गिरफतार किया था अर्विंद के जिवाल ने अपनी गिरफतारी को सुप्रीम कोट में चुनौती दी है जिस पार कोट ने सोमवार क्यानी 15 एप्रिल को सुनवाई होगी इस मामले के सुनवाई जस्टिस संजीव खंजा और दीपांकर दत्ता की बेंच करेगी तिन दिन पहले यानि बुदवार 10 एप्रिल को दिल्ली हाई कोट ने CM के जिवाल की गिरफतारी और नयाए खेरासत को वैध कराद दिया है इसके बाद उन्होंने सुप्रीम कोट का रुख किया है अर्विंद के जिवाल ने नसर गरफतारी को लेकर हाई कोट के फैसले को चुनौती दी है बलकि लोगसभा चुनाव 2024 में प्रचार के लिए जल्द रहाई की मांग भी की है इसी क्रम में आपने ता संजे सिंग का बयान सामने आया है संजे सिंग ने कहा कि जेल का नियम 602 और 605 ये कहता है कि किसी की भी मुलकात आमने सामने करवाई जा सकती है अर्विंद के जिवाल का परिवार चिंतित और परिशान है माबाप दोनों बिमार हैं जब अर्विंद के जिवाल की पत्नी मुलकात के लिए आवेदन करती हैं तो उन्हें कहा जाता है कि आप आमने सामने नहीं मिलेंगे बलकि खिड़की से मिलेंगे इतना अमानविय वहवाद आईए सुनते हैं उन्होंने क्या कहा और आज जो मैं जानकारिया आपको देना चाहता हूँ वो सायथ तिहाल जेल के इतिहास में कभी नहीं हुआ होगा प्रधान मंत्री जी के अगवई में वो काम हो रहा है इस देश के अंदर जो संभौता तिहाल जेल के इतिहास में कभी नहीं हुआ होगा वो काम हो रहा है जाइसी बात है अधिकारी तो एक मोहरा है उसको जो उपर से उनके आखा आदेश देते हैं तो वो काम वो करते हैं अब मैं मुलाकात के संबंध में बताता हूँ जेल मैनमल ये कहता है जेल का नियम ये कहता है जेल का नियम 602 और 605 ये कहता है कि किसी की भी मुलाकाद Face to Face कराई जा सकती है और ये अधिकार जेल प्रसासन को होता है इसका बाता है नियम है आप लोग पढ़ लिजेगा उसकी काफी भी देगा रहा हूं 602-605 के तहर जेल प्रसासन मुलाकाद करा सकता है अर्विन केजरिवाल जी की पत्नी आप सब जानते हैं उनका परिवाद चिंतित है परिशान है माबाब दोनों बीमान है हार चाल जानने के लिए बताने के लिए जब केजरिवाल जी की पत्नी मुलाकाद के लिए अप्लाई करती है तो उनको का जाता है आप face to face meeting नहीं कर सकते ही आप कहीं किसी कमरे में बैठके meeting नहीं कर सकती बल्कि आपको जंगले से जो मुलागात होती है एक बीच में सिसा होगा और जंगले से एक तरफ केजरिवाल जी मिलेंगे और एक तरफ उनकी पत्नी सुनीता जी और जो साथ में गये थे साथी बोल